C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरा प्रस्तुत है ये कारेग्रम आचार्य जग्दीश चंद्र बसू एक विलक्षन और सम्वीदनशील वैज्ञानिक कलकत्ता विश्व विद्याले के उत्तर में आचार्य प्रफुल चंद्र रोड़ पर स्थित ये है बसू विज्ञान शोध संस्थान इसके द्वार पर है ये संदेश This temple is dedicated to the feet of God for bringing honor to India and happiness to the world 30 November 1917 आचार्य जग्दीश चंद्र बसू का उन्सथ्वा जन्मदिन बसू विज्ञान मंदिर यानी बसू विज्ञान शोध संस्थान का स्थापना दिवस सर्जग्दीश चंद्र बसू का उद्गातन भाषम I dedicate today this institute not merely a laboratory but a temple without any academic limitations to all races and languages to both men and women alike and for all time coming ये हैं भारतिय विज्ञान की प्रथम पीड़ी के महान विज्ञानिक आचार्य जग्दीश चंद्र बसू इन्हें जेसी बोस के नाम से भी जाना जाता है वो एक बहुमुखी प्रतिभा के विक्तित्व थे वो एक साथ भौतिकी विज्ञानी जीव विज्ञानी पुरातत्व शास्त्री और साइंस फिक्षन के लेखक थे उनका बेतार संचार की खोज में अनुपम योगदान है और उससे भी महत्वपूर्ण योगदान है वनस्पति शास्त्र में भौतिकी विज्ञान और प्रोध्योगी की का इस्तेमाल ये उनका विश्व स्तरिये शोतकार रहे अमेरिका से पेटेंट बाने वाले वो पहले भारतिये थे दस मई सन 1901 शुक्रवार की शाम ये है विज्ञान की सबसे प्राचीन सस्था लंदन की रोयल सोसाइटी का सभागार दुनिया भर के विज्ञानिकों से खचा-खच भरा हुआ जैसा कि आपको पता ही कि आज के विशेश लेक्चर के लिए भारत से हमारे हां पधारे है प्रोफेसर जेसी बोस प्रोफेसर बोस सिर्फ एक मै विशे पर पूलेंगे ही नहीं बलकि अपने प्रयोगों से उसे सिद्ध भी करें I welcome प्रोफेसर बोस Thank you, thank you मुझे अपना खीमती समाई देने के लिए आप सब का धौन्यवाद मैं आज प्रयोगों के द्वारा आप सब के सामने ये सिद्ध करना चाहता हूँ कि वनस्पती जगत में भी अन्य जीवन रूपों की तरह अनुभूतियां होती हैं और वो भी महसूस करते ही See, this instrument ये उपकरन इसका नाम है Balanced Crescograph ये पौधे में वृद्धी की रफटार को दस हजार गुणा बड़ा करके दिखा सकता है Amazing और इस Electronic Crescograph का Plant Movement Detector पौधे की छोटी से छोटी वृद्धी को दिखाने में उसे measure करने में सक्षम है ये एक इंच के एक लाख में भाग तक की movement को measure कर सकता है ये पौधे की एक करोड़ गुणा छोटी movement को भी record कर चुका है That is amazing Oh my god Unbelievable How is that possible? Yes, it's possible घूँगे याने स्नेल की गती को एक्स्प्रेस ट्रेन जितना करके ये दिखा सकता है That is amazing Great But Mr. Bose, how do you control the vibrations, stimulus को कैसे control करेंगे? Good question ये यंत्र इतना संवेदन्शील, इतना sensitive है कि एक से बीस सेकंड के अंतराल में हुए कंपन को भी ये बखू भी अंकित कर सकता है पौधे में होने वाले हर कंपन को ये कागज की पट्टी पर अंकित भी कर सकता है ये ये मेरे हाथ में एक जड़ सहित पौधा है अब मैं इस पौधे को इस यंत्र में लगाता हूँ और ये डिए्टेब JONसिs चाहे ये हूाँ लागा लम भी कॉधे ये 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 खबादक ट्रूदट के लिए ये हुण अब मैं इस पौधे को यहां से हटा कर जहर में डुबो कर फिर से इस यंत्र में लगाता हूँ Here we go Nothing is happening sir What are we supposed to say here What is he trying what you do अब साबित क्या करना चाहते है देखे मुझे शक है के कहीं कुछ गलत है I am very sure what I am doing Sir, nothing is happening देखे अगर ये जहर पौधे को नुकसान नहीं पहुचा सकता है तो इसका मतलब यह है के ये मुझे भी नुकसान नहीं पहुचा सकता है और इसे थाबित करने के लिए मैं इस घोल को पीने के लिए तयार रहे है No, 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 no Mr. Boss, no, no, Mr. Boss You cannot do this ये क्या कर रहे हैं आप No, I have to do this You can't do this No, I am sorry, I have to Professor Boss, रुकिए ये मेरी शारारत थी मैंने ही जहर की जगे ये गोल भराता I am so sorry Thank you इस गलत फेहमी को दूर करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद I am sorry Okay तो अब हम दोबारा ठीक से इस प्रियोग को दोराएंगे Now, see this vibration recording That is amazing इस अब रहा है जैसे किसी की छर्पटाहट हो जैसे किसी की सांस चल रहे हो जैसे कुछ तणप रहा हो पैनप रुकर खड़ा हो गया जैसे किसी की सांस चल रहे हो इसके बाद महान वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसू प्रफेसर जेसी बोस के नाम से विश्व विख्यात हो चुके थे 30 नवंबर सन 1858 को जगदीश चंद्र का जन्म पूर्वी बंगाल के मेमन सिंगजिले में हुआ पूर्वी बंगाल अब बंगला देश है बालक जगदीश चंद्र की प्रारंभिक शिक्षा गाओं के ही एक विध्याले में हुई समवेदन शीलता का गुण जगदीश चंद्र को अपने माता पिता से मिला था और जिग्यासू तो वो सौभाविक रूप से खेही अरे ये पोदा जमीन के नीचे कैसा होता है देखो तो साई ये तोट गया अरे इसके नीचे तब फोल भी नहीं है समीन के नीचे फोल ली होते अब ये वादा तोड़के देखता हूँ उड़ी बाबा, के का ओर छी? अब एपोदा क्यों तूर रहे हूँ? तोड़के देख रा था ये पोदा समीन के नीचे कैसा होता है बेटा, जैसे तुम ही चोट लगती है, तो दौर्थ होता है. क्या पता, इन्हें भी दौर्थ हो रहा हो? क्या पोदे भी हमारी तरह रोते हैं? की बोलचे, पर महसूस तो कौरते ही होंगे. बेचारे बोल भी तो नहीं सकते. क्या सूचने लगे? मा, जब मैं बड़ा हो जाऊँगा, तो ज़रूर पता लगाऊँगा की पेड़ पौदे कैसे हसते हैं, कैसे रोते हैं? पहले पोड लिकर खूब बड़ा तो हो जा, ठीक आच्छे? मा, जो स्कूल में बेरे तो दोस हैं मेरे साथ, वो जो मेरे साथ बैचते हैं, मचली की, नदी की, फो सारी कानी बताते हैं, पेडो के भी बाते बताते हैं, अच्छा! मा, जो तलाब है न, उसके पास? The school days were the happiest days of my life, on my right side sat son of my father's Muslim peon, and on my left side was the son of fisher folk, they told the stories of strange creatures in stagnant pools, from them too I drew my love of nature and skills for making small but intricate instruments जग्दीश चंदर बसू जैसा मेधावी बालक, भला गाउं तक सीमित कैसे रह सकता था? सन 1879 में इनका दाखिला कलकत्ता के सेन जेवियर स्कूल में करवाया गया, कलकत्ता? अब कोलकता के नाम से जाना जाता है सन 1875 में केवल 16 वर्ष की आयू में ना केवल जग्दीश ने प्रथम शिणी में मैट्रिक पास की, बलकी छात्र वृत्ती भी प्राप्त की इसके बाद उन्होंने सेन जेवियर कॉलेज कोलकता से सनातक किया, उसके बाद वो इंगलिंड पढ़ने चले गए यहां से सन 1884 में उन्होंने एक साथ दो-दो डिग्रियां प्राप्त की, बीएस्सी और प्रकृती विज्ञान में ट्राइपॉस उच्च शिक्षा प्राप्त करने के बाद बसु कोलकता के प्रेजिडेंसी कॉलिज में शिक्षक के पत पर न्यूक्त हुए उनकी न्यूक्ती तो हुई, लेकिन उन्हें गोरों के मुकाबले केवल आधे वेतन पर रखा गया स्वाभी मानी और निर्भीग जगदीश शंद्रबसु ने इस अन्याय के विरुद्ध एक पत्र शिक्षा अधिकारी को लिखा और उसके बाद एक दिन सीधा पहुँच गए बंगाल के शिक्षा अधिकारी डारेक्टर ओफ पब्लिक इंस्ट्रक्शन्स के सामने जिनका नाम था सर एल्फरिड क्रॉफ्ट आप कहते हैं आपके साथ अन्याय हुआ है मुझे ब्रिटिश सहयोगियों की तुलना में आधा वेतन दिया जाएगा और आपको ये अन्याय नहीं लगता सर सी मिस्टर बोस यू आर अन इंडियन आप भारती है इसलिए आपको ब्रिटिश अधिकारी के बराबर वेतन नहीं दिया जा सकता and also अभी आप, what do you call it, अस्थाई है, temporary तो अभी तो आपका वेतन आधा ही होगा As simple as that, you better understand I'm sorry sir, Mr. Alfred Croft मैं किसी भी European शिक्षक से युग्यता में या पढ़ाने में कम नहीं हूँ तो मुझे पूरई वेतन को पाने का हक है I rightfully deserve equal salaries sir Oh my goodness और अगर ऐसा नहीं हुआ तो Mr. Bose अपने हक के लड़ूँगा मैं sir इस भेद भाव के खिलाफ आवाज उठाऊंगा I condemn racism Oh really? This is injustice sir I'll fight for my right मैं अपने हक के लड़ूँगा Oh I see Well well you go on ahead and try कोशिश केजे Mr. Bose ये सरकार की नीती है Not mine आपको पढ़ाना है तो आधी तनख्वा ही लेनी होगी No sir What? Absolutely no तो आप क्या करोगे? इस अन्याय का विरोध करूँगा sir लेकिन अपने तरीके से मैं ऐसे विरोध के भी खिलाफ हूँ जिससे विद्यार्थियों का नुकसान हो मेरे विरोध में उनकी शिक्षा कहीं आडे नहीं आएगी And? मैं अपना काम करूँगा उन्हें पढ़ाऊँगा वो भी और जोरदार तरीके से लेकिन मैं वेतन नहीं लूँगा Sir Same job Same pay या तो पूरा वेतन या बिलकुल भी नहीं Okay, carry on then Sir सबको समानता का अधिकार है Oh my goodness आखिरकार तीन वर्षों के कठिन संघर्ष के बाद British सरकार को जुक नहीं पड़ा और इस प्रकार जगदीश चंद्र बसू को पूरा वेतन मिलना शुरू हुआ वो भी तीन साल के बकाय के साथ इसके बाद सर एल्फरिट क्रॉफ्ट जगदीश चंद्र बसू के घनिष्ट मित्र बन गए सन 1896 में लंदन विश्व विद्याले ने उनके शोथ लेक ड्रिफ्टरिंग, ग्रेटिंग द्वारा विद्यूत तरंगों की लंबाई इस पर उन्हें DSC की उपाधी थी और इसके लिए उन्हें परीक्षा में बैठाने की भी जरूरत नहीं समझी अचार्य जग्दीश्चंद्र बसू को प्रयोगों तथा आविश्कारों के प्रदर्शन के लिए दुनिया भर से निमंत्रण आए सन 1901 में रोयल सोसाइटी ओफ लंडन में सन 1902 में लिनियन सोसाइटी ओफ लंडन में 1914 में यॉरप के कई देशों में उन्होंने अपने प्रयोग प्रदर्शित किये और व्याख्यान दिये 1919 से 1939 के बीच कोपनहेगन, जनेवा, पेरिस, बरलिन, वियना, निउयोग और टोकियो में अपने प्रयोगों से उन्होंने दुनिया को चकित कर दिया ये है मेरा नया उपकरर कोहरर इस स्प्रिंग नुमा सिर्किट में मैं ये देखिए एक टेलिफोन डिटेक्टर लगा रहा हूँ ठीक है अब जैसे ही मैं ये करता हूँ तो तरंगों का फ्लाश रिसीवर पर नजर आता है और अर सनिये ये कोहलमो मारकोनी को इस बेतार टेलिग्राफी में अपार संभावनाई नजर आई और दस साल बाद 12 दिसंबर सन 1901 को उन्होंने अटलांटिक महासागर पार संदेश पहुँचाने का अपना पहला प्रयोग अंजाम दे दिया एक बार नहीं बलकि बार बार प्रोफेसर जगदीश चंद्र बसू अपने प्रयोगों से विश्व के बड़े से बड़े वैज्ञानिकों को हैरान करते रहे एक बार की बात है, Cambridge University के प्रोफेसर सर माइकल फोस्टर एक दिन सुभा सुभा खुद प्रोफेसर बसू की प्रयोगशाला में आए वे खुद अपनी आखों से अती समवेदन शील उपकरण को देखना चाहते थे यह उपकरण इसका नाम है Balanced CrescoGraph इस रिस्पोंस कर्व के बारे में पताई आप क्या सोचते है Professor Bose, what is new in this? इस प्रयोग में नया क्या है? हमें आधी सदी के पहले से जीवों में ऐसे रिस्पोंस कर्व का पता है Are you sure Mr. Foster? Yes, I am Are you sure के इस एक्सपरिमेंट में कुछ भी नया नही है? No doubt Mr. Bose हमने काई दशकों से एसे response curve देखे हैं जीवों में But I am sorry to say sir ये एक तिन का response curve What? तिन? You mean a tin? Yes sir You said a tin? Yes You mean a tin? You said a tin? Yes You mean a non-living thing? That's it I can't believe my ears चा मैंने ठेक सुना आपने tin कहा Yes Mr. Foster में ये साबित कर सकता हूँ के लंबे समय तक लगातार काम करके कोई भी मशीन ठक जाती है उसकी संबेदन शीलता कम होती जाती है जैसे जीव विश्राम करके फिर से काम करने की स्थिती में आ जाते हैं वैसे ही विश्राम से कोई भी उपकरन फिर से workable हो जाता है और बिना आराम बिना उसका ध्यान रखे जीवों की तरह धातूओं की सहनशीलता भी कम होती जाती है या बिलकुल गायब हो जाती है You know, we can call it a death sort of a thing Amazing, Professor Bose, amazing I invite you to the Royal Society of London आप मेरा निमंत्र अन्स्वीकार करें और वहां अपने प्रयोगों और अविश्कारों का प्रदर्शन करें Sure, sir, why not? Thanks for the opportunity I am really good to have you here, sir Honored The pleasure is ours, Mr. Bose San 1916 में, British सरकार ने आचार्य जदीश्चंद्र बसू को नाइथ होट से सम्मानित्या 13 मैं, San 1920 को Royal Society of London ने FRS यानि Fellow of Royal Society की उपाधी के लिए उन्हें चुना सन 1927 में प्रोफेसर बसू ने भारतिये विज्ञान कॉंग्रेस की अध्यक्षता की सन 1931 कलकत्ता यानि कोलकता के नागरिकों ने सरजग्दीश्चंद्र बसू के सम्मान में एक अभिनंदन समाहरों का आयोजन किया इस समाहरों के मुख्यती थी थे उस समय के कोलकता के मेर नेता जी सुभाष चंद्र बूस महात्मा गांधी जग्दीश्चंद्र बसू से बहुत अधिक प्रभावित थे दोनों के बीच पत्र वहवार होता रहता था महात्मा गांधी ने सर्जग्दीश्चंद्र बसू के जन्म दिन पर एक पत्र में एक बार उन्हें लिखा था अनेक शोग कामनाएं जो आपको मिली होंगी उन्में मेरी भी एक शामिल कर ले मेरी दुआ है कि आप दीर गायू हों जिश्चे निरंतर बढ़ती आपकी ख्यमता और महांता आप पूरे भारत के शाथ साजा करते रहें इंक्रीसिंग पावर एंड ग्रेटनेस 22 नवंबर 1937 को रात में बसू देशभक्ति की चुनते रहे अगले दिन 23 नवंबर 1937 को इस महान वैज्ञानिक ने अपनी अनुसंधान यात्रा पूरी कर सदा के लिए विश्राम ले लिया आचार्य जगदीश्चंद्र बसू तुम्हें हमारा शत शत प्रणाम वे हमारे सबसे बड़े शत्रू होंगे जो चाहते हैं के केवल अतीत की गौरव गाथाओं पर ही हम जीएं परवास्तव में निरंतर सफलताईं अर्जित करके ही हम अपने महान अतीत के साथ न्याय कर सकते हैं हमारी बुद्धी ही हमारी प्रयोग शाला है जहां से ब्रहम और भ्रांती की धुन्द के पीछे से निकल कर सत्य के नियम उचा कर होते हैं आचार्य जग्दीश चन्र बसू एक विलक्षन और सम्वेदन शील वैज्यानिक अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम आलेक डॉक्टर जितेंद्र सिंग, कलाकार चुचित्रा गुप्ता, बाबला कोचर, कमल कुमार वर्मा, मम्ता मलकानी, वैभव, रप्षित थपलियाल और किशोर सहजानि बाल कलाकार निशान्त, संगीतकार राकेश पंडित, धोन्यांकन बटिलैंगलिंग्डो और शानु मुक्सीम, निर्मान, निर्देशन वध्वनिसंपादन, वंदिना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत